नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel Techmechguruji में। दोस्तों हम आज बात करने वाले हैं आपसे एम्स में पटना। जी हम फ्रेंड्स, आप बात करते हैं हम यहाँ पे पटना में एम्स के स्टाफ नर्स के लिए कुछ पोस्ट आई हुई हैं जिसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे टोटल जो पोस्ट है वो आपके 206 है। और फ्रेंड्स Form Fee क्या है, कैसे आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है, कब तक एग्जाम डेट आपका होने वाला है, एग्जाम डेट कब का है, और इसके अलावा फॉर्म को फिलअप करने का लास्ट डेट कब कब तक का है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, क्या नेसेसरी है इसके लिए, सब कुछ यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। तो जो हमारे चैनल पे भी नए हैं, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, हमेशा नए नए अपडेट पाने के लिए, नए नए जॉब की नोटिफिकेशन पाने के लिए तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन को दबा दीजिएगा ताकि कोई लेटेस्ट अपडेट हो, कोई नई इन्फॉर्मेशन हो तो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं और ओपन करते हैं इसका ऑफिशियल नोटिस जो कि आपका पटना एम्स में स्टाफ नर्स के लिए आया हुआ है, उसको ओपन करके और सब कुछ यहाँ पे हम डिटेल में समझ लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये आप देख सकते हैं, ये आपका ऑफिशियल नोटिस है एम्स पटना का, All India Institute of Medical Sciences Patna. जी हाँ फ्रेंड्स, ये आपका ऑफिशियल वेबसाइट है जहाँ पर इसका फुल नोटिफिकेशन आपको ये मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसका दोस्तों सिलेबस क्या होने वाला है एग्जाम का, सब कुछ इसमें मेंशन कर रखा है। तो कंप्लीट यहाँ पे आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन। सब्जेक्ट आपका लिखा हुआ है recruitment to the post of nursing officer staff nurse grade second for hospital service on direct recruitment basis. Ji friends, जी हाँ फ्रेंड्स, ये आपका देखिए ऑनलाइन एप्लीकेशन है और देखिए टोटल वैकेंसी है वो हम यहाँ पे देख लेते हैं। दो से छः छः आपका टोटल पद है, फीमेल के लिए 185 है, मेल के लिए 21 है। इसमें दोस्तों कैटेगरी वाइज वैकेंसीज भी दे रखी हैं। देखिए यूआर का 81 है, ईडब्ल्यूएस का 20 है, ओबीसी का 54 है, एससी का 36 है, एसटी का 15 है, including PWBD eight two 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 two, दो दो पोस्ट यहाँ पे आपका पीडब्ल्यूबीडी वाले कैंडिडेट्स के लिए हैं। Nursing officer staff nurse grade second है, लेवल सेवन इन पे मैट्रिक्स में आपका है, चौवालीस हज़ार नौ सौ से लेके एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक आपका ये जो आपका पे मैट्रिक्स आपका सेवन सी पी सी के अकॉर्डिंग है। और तो कैसे आपका सिलेक्शन होगा, देखिए आपका रिटन टेस्ट होगा, इसके अलावा आपका स्किल टेस्ट होगा। जो आपका स्किल टेस्ट होगा वो आपका केवल और केवल क्वालिफाइंग होगा, और जो आपका रिटन टेस्ट होगा वो आपका कटाप वहाँ पे बनाया जाएगा। अब हम बात करते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में। तो आप देखिए यहाँ पे बीएससी ऑनर्स आपके पास अगर है तो आप यहाँ के लिए एलिजिबल है, बीएससी नर्सिंग कर रखा है तो एलिजिबल है, या BSc nursing from any Indian Nursing Council recognise institute of university. इसके अलावा बीएससी देखिए post certificate post basis BSc कर रखा है तो भी सही है। और दोस्तों इसके अलावा आपके पास जो होना चाहिए वो registered as nurse and midwifery with state and Indian Nursing Council, ये भी आपके पास होना कंपलसरी है। अब देखिए ये आपका हो गया एजुकेशन क्वालिफिकेशन फर्स्ट। इसके अलावा आपके पास अथवा और अगर आपके पास ये देखिए क्वालिफिकेशन है तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हैं, diploma in general nursing midwifery from an Indian Nursing Council.
सेकंड आपका क्या है, registered as nurse and midwifery in state all oblique Indian nursing counselling. अगर दोस्तों आप किस, आपके पास इंडियन नर्सिंग काउंसिल है तो फिर तो आप ऑल इंडिया में एलिजिबल है, लेकिन अगर आपका स्टेट का है, जैसा कि यह आपका पटना का है, तो आपके पास पटना स्टेट का जो है, आप पटना का दोस्तों आपका ये एम्स की भर्ती है पटना के लिए, तो आपके पास बिहार स्टेट का पूरा जो रजिस्टर्ड सर्टिफिकेट होता है नर्स एंड मिडवाइफरी का, वो होना कंपलसरी है। जिसके पास नहीं है वो पहले से ही बनवा लें, नहीं तो अगर आपके पास ऑल इंडिया का है तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, आप किसी भी स्टेट से फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए टू ईयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए in minimum fifty bed hospital. अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है तो आपके पचास बेड का जो है, पचास बेड वाले हॉस्पिटल का आपके पास दो साल का कम से कम एक्सपीरियंस होना कंपलसरी है। ये तो बात हो गई एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में। इसके अलावा देखिए फॉर्म को फिलअप करने में क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उसको हम देख लेते हैं। जो आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो आपका शुरू हो चुका है और जो लास्ट डेट है आपको फॉर्म को अप्लाई करने का वो आपका देखिए 12 फरवरी 2020 एट 12 पी एम मिडनाइट, रात्रि के 12 बजे तक आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं 12 फरवरी 2020 तक। जी हाँ फ्रेंड्स, आपके पास अब बहुत ही कम टाइम है, आपका फॉर्म एप्लीकेशन शुरू हो चुका है, तो जल्दी से जल्दी फॉर्म को अप्लाई कर लीजिएगा। इसके अलावा हम बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट सभी कैंडिडेट्स के लिए। तो यहाँ पर जनरल और ओबीसी कैंडिडेट का जो Form Fee होने वाला है, एप्लीकेशन फ़ीस होने वाला है, वो आपका पंद्रह सौ रुपये मात्र रखे गए हैं। और इसके अलावा एस सी एस टी से अगर आप बिलोंग करते हैं, फिर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में आप बिलोंग करते हैं, तो आपका जो Form Fee है वो बारह सौ रुपये है। और दोस्तों यहाँ पे ex serviceman and person with disability यानी पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स के लिए और एक्स सर्विसमैन के लिए वो आपका फीस रखा गया है, जीरो एग्जेम्प्टेड किया गया है, उनको कोई फीस पेमेंट नहीं करनी है। अगर दोस्तों हम बात करते हैं एज रिलैक्सेशन के बारे में, जो आपकी उम्र सीमा में छूट मिलती है उसके बारे में, तो यहाँ पर जो आपका पुराना क्राइटेरिया है उसी के बेस पे चल रहा है अभी भी। और फ्रेंड्स यहाँ पर आपका एस सी एस टी का जो है पाँच साल का छूट है, ओ बी सी को तीन साल का, पी डब्ल्यू डी को दस साल का, P W D plus O B C है तो तेरह साल का, P W D plus S C S T है तो पंद्रह साल का। और दोस्तों इसके अलावा अगर आप जम्मू कश्मीर से बिलोंग करते हैं during the period from first January nineteen eighty to thirty first December, आपको पाँच साल का रिलैक्सेशन यहाँ पे मिलने वाला है एज में। अब दोस्तों हम बात करते हैं, देखिए यहाँ पे सभी आपके दे रखे हैं, जो जिसमें बिलोंग करता है उसको आप देख लीजिएगा। और दोस्तों इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं हम, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है तो उसको हम डिस्कस कर लेते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं अगर सब्जेक्ट का कौन कौन सब्जेक्ट यहाँ पे कंपलसरी है आपके एग्जाम में जिससे क्वेश्चन बनेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए आपको मेंशन कर रखा है कुछ सब्जेक्ट के नाम यहाँ पर देखिए, anatomy and physiology, microbiology, sociology, nursing foundation, <clears throat> community health nursing first, nutrition, medical surgical nursing, इसके अलावा मिडवाइफरी एंड पीडियाट्रिक नर्सिंग, सबका देखिए पे मार्क्स भी मेंशन कर रखा है, twenty ten ten forty ten ten forty ten forty ten. आपका दोस्तों टाइमिंग मिलेगा वो आपका थ्री आवर्स का होगा। जो क्वेश्चन आपके कवर होंगे वो इस देखिए सब्जेक्ट का नाम लिखा हुआ है, यहाँ से कवर किए जाएंगे, तो इसको आप देख लीजिएगा। और इसके अलावा इसके अंडर में कौन कौन से टॉपिक्स कवर किए जाएंगे देखिए वो भी आपका यहाँ पे मेंशन कर रखा है। यानी पूरा कंप्लीट सिलेबस आपका नोटिफिकेशन में दे रखा है, पूरा आप यहाँ पे इजीली प्रिपरेशन कर सकते हैं जो आपका सिलेबस दे रखा है उसके अकॉर्डिंग। और यहाँ पे एग्जाम को आराम से क्वालिफाई आप कर सकते हैं। पे स्केल बहुत ही बढ़िया है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। 206 पोस्ट है फ्रेंड्स, यहाँ भी कम नहीं है। जो भी कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल है इस फॉर्म के लिए जरूर अप्लाई कीजिएगा। या फिर दोस्तों वीडियो को शेयर करके जो आपके कलीग्स हैं, जो आपके जानने वाले हैं, जो आपके जिन्होंने ये सब कोर्स कर रखा है, आपको पता अगर है तो वहाँ तक वीडियो मेरा जरूर पहुँचाइएगा, ताकि वो फॉर्म को अप्लाई कर सके और गवर्नमेंट जॉब की तरफ जो, जो आपका सपना है वो पूरा हो सके और एक अच्छे हॉस्पिटल में आप सेटल हो, हो सके अपने जॉब के लिए। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और हमेशा नए नए अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दीजिएगा। फिर मिलते हैं दोस्तों नए अपडेट नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।